So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज बिल्कुल मार्केट ने कुछ बड़े मोमेंटम्स बताया है और साथ ही कल हमने तीन शेयर्स के बारे में बात की थी, आज उन्हीं शेयर्स के बारे में बात करेंगे। स्टॉक्स का नाम क्या है, IOC, REC और BHEL। बिल्कुल यहाँ पर इन तीनों शेयर्स ने अगर देखें, रैक में तो मैंने कल क्लियरली कह दिया था कि स्टॉक में एक फॉल देखने को मिल सकता है, बिल्कुल हमें गिरावट नजर आई। और IOC और BHEL में हम पॉजिटिव थे और बिल्कुल हमें पॉजिटिव रिटर्न्स दोनों ही शेयर्स में देखने को मिले। बट गाइस वही अगर देखें तो IOC में यहाँ पर कल भी एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है, बट कुछ सपोर्ट इसे लेने होंगे। और रैक में अगर देखे जा देखा जाए तो ऑलरेडी ये स्टॉक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ले चुका है, तो कल बिल्कुल हम इसमें पॉजिटिव रह सकते हैं। बट वही बात करें तो BHEL में कुछ ख़राब आंकड़े सामने आ रहे हैं, तो उन्हें भी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर इन तीनों ही शेयर्स को लेकर काफ़ी कुछ बातें होंगी इस पर्टिकुलर वीडियो में, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस पहले हम बात करेंगे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड बिल्कुल यहाँ पर जिस लेवल्स के बारे में मैंने कल डिस्कस किया था आपके साथ, उन्हीं लेवल्स को इसने फॉलो किया। बिल्कुल एक बड़ा ब्रेकआउट स्टॉक में मिला, स्टॉक ने बिल्कुल तगड़े रिटर्न दिए हैं, पॉजिटिव रिटर्न्स के साथ आज क्लोजिंग दी है। रिटर्न की बात की जाए तो एक रुपये साठ पैसे तक की बढ़त के साथ स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी। यहाँ पर बात की जाए तो 2.24% के हिसाब से शेयर आज ग्रो करता हुआ नज़र आया है। वही बात करें यहाँ पर किस लेवल पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी तो सेवेंटी थ्री रुपीज़ के अराउंड शेयर क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया। साथ ही बात करें तो seventy one point ninety rupees के अराउंड ये शेयर ओपन हुआ था, हाई इसने seventy three point seventy five rupees के अराउंड का लगा दिया। मार्केट कैप के हिसाब से भी इससे बेहतरीन शेयर आपको नहीं मिलेगा। 1.03 लाख करोड़ का मार्केट कैप है और मार्केट कैप के हिसाब से एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि एक लार्ज कैप स्टॉक की कैटेगरी में शेयर आता है। डिविडेंड की बात करूँ तो 11.51% के हिसाब से ये share dividend भी देता है। बिल्कुल ये स्टॉक शानदार है गाइस। सो कल के लेवल्स की मैं बात करूँ तो कल कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स पे आपको फोकस करना है। यहाँ पर अगर देखें तो कल, कल के दिन की बात की जाए तो इस लेवल से स्टॉक में आज एक रिजेक्शन मिला। हालांकि आज मॉर्निंग में ही गैप अप हुआ था, गैप अप के बाद एक अच्छी स्पीड में यहाँ पर स्टॉक ऊपर गया, फिर उसके बाद हल्का सा ये शेयर नीचे आया, उसके बाद फिर से मार्केट भी ऊपर की ओर मोमेंटम बताने स्टार्ट हो गया। और बिल्कुल एक आप देख सकते हो गाइस कितनी बड़ी कैंडल यहाँ पर बनी, 72 से 73 रुपीज़ के अराउंड एक ही कैंडल में एक शेयर पहुंच गया था। उसके बाद गाइज यहाँ पर एक चीज़ मैं कहूँ कि यहाँ पर जिस लेवल पे से रिजेक्शन लेके फिर से वो ब्रेकआउट उसी लेवल को ब्रेकआउट देके ऊपर गया, उसी लेवल पे सस्टेन करके फिर से ऊपर की ओर जाने की इसकी पूरी कोशिश रहेगी। बिल्कुल ये फिर से वहीं पे जाने की कोशिश करेगा। अगर ये नीचे की ओर ब्रेक करता है, यहाँ पर मैं एक पैटर्न क्रिएट करता हूँ गाइस, यहाँ पर इस लेवल को ये ब्रेक कर देता है नीचे की ओर, तो यहाँ पर बिल्कुल ये जो गैप अप हुआ था 71.50 रुपीज़ के अराउंड ये शेयर आ सकता है। तो इन इंपॉर्टेंट चीज़ों पे आपको फोकस करना है। वही बात करें तो यहाँ पे स्टॉक में क्या अपसाइड डाउन मोमेंटम है, यहाँ पे स्टॉक ऊपर की ओर गया, यहाँ से स्टॉक में एक रिजेक्शन मिला, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर यहाँ से सपोर्ट लिया, फिर स्टॉक ऊपर गया, फिर रिजेक्शन लेके नीचे आया गाइस, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया और फाइनली स्टॉक ने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया। इसी ब्रेकआउट को मैंने कल बोला था कि फाइनली ब्रेकआउट मिल गया, एक बड़ा मोमेंटम शिफ्ट होगा और वही मोमेंटम हमें शिफ्ट होता हुआ नजर आया। और जो टारगेट हमने दिए थे वो टारगेट बिल्कुल स्टॉक में अचीव किए हैं, बिल्कुल बड़े लेवल स्टॉक ने अचीव कर लिए हैं गाइस। वही बात करें तो यहाँ पर इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन में अगर देखें तो और एक बड़ा ब्रेकआउट पेंडिंग है। यहाँ पर ऊपर की ओर अगर क्लोजिंग मिल जाती है फोर आवर टाइम फ्रेम पर तो एक बड़ा मोमेंटम होगा, बट यहाँ से अगर रिजेक्शन लेता हुआ स्टॉक नीचे आया तो इस गैप को फिल करेगा और फिर से यहाँ से सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर की ओर जाएगा। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है। बिल्कुल एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न क्रिएट यहाँ पर हो रहा है गाइस, बिल्कुल आपको ध्यान रखना है पैटर्न्स का, और यहाँ पर एक बड़ा मोमेंटम कैच हो सकता है। यहाँ पर बात करें तो वन वीक के टाइम फ्रेम पर यहाँ से रिजेक्शन था, यहाँ पे सपोर्ट था, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ पर सपोर्ट, तो कई बार अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में देखने को मिला है। और यहाँ से बिल्कुल हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ पर eighty, eighty eight to eighty ninety four rupees के अराउंड का लेवल ईजी तरीके से स्टॉक अचीव कर सकता है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े पॉजिटिव नजर आएंगे, लगभग 95% लोग पॉजिटिव है, 90 प्लस परसेंट लोग पॉजिटिव है, तो इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो कि शेयर दमदार है। बिल्कुल आप पॉजिटिव रहो, अब तगड़े रिटर्न देगा ये शेयर। 3 करोड़ के अराउंड की डिलीवरीज स्टॉक ने ऑलरेडी इसमें उठाई गई है। बिल्कुल यहाँ पर हैवी क्वांटिटी से आज ट्रेड किया गया है। वही बढ़ते हैं गाइस सेकंड स्टॉक की ओर। जो हमारा सेकंड शेयर होने वाला है वो है रैक लिमिटेड। रैक लिमिटेड में अगर आप देखोगे तो गिरावट नजर आई, जैसे मैंने बोला था कल के दिन कि इसमें गिरावट का यहाँ पर आपको सामना करना पड़ेगा। गिरावट हमें नज़र भी आई, एक सौ छः रुपये चालीस पैसे के लेवल पे शेयर ने क्लोजिंग दी, गिरावट के साथ one point forty five rupees के अराउंड की गिरावट नजर आई। अ, बिल्कुल मार्केट के आप अगर देखिए स्टॉक का तो twenty eight point zero four thousand crore का है, डिविडेंड भी देता है ten point seventy eight percent. एक सौ आठ रुपये पे ओपन हुआ था, अब एक सौ पाँच रुपये तक का लो लगा दिया, बट इसने रिकवरी बाद में कर ली। लेवल्स देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मैंने पहले ही इन लेवल्स के बारे में बताया था कि यहाँ से स्टॉक ऊपर की ओर का मोमेंटम बता रहा है। और बिल्कुल यहाँ से अगर देखें तो एक पैटर्न भी मैंने क्रिएट किया था, कुछ इस तरीके का यहाँ पर लेवल था, यहाँ से स्टॉक नीचे आया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, इसी लेवल से रिजेक्शन लेके नीचे आया, तो यहाँ पर सपोर्ट ले लिया है। तो बिल्कुल यहाँ पे अगर देखें तो 109 से 110 रुपये तक की एक अच्छी रैली स्टॉक बता सकता है। और मैंने क्लियरली कह दिया था कल ही के दिन कि यहाँ से अगर देखें तो ये लेवल ब्रेक होता है तो फॉल आएगा और फिर से यहाँ पर सपोर्ट लेगा तो बिल्कुल यहाँ से एक तेज़ी का माहौल हमें कल देखने को मिल सकता है। एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे हम पॉजिटिव हैं। यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक में ऑलरेडी एक तगड़ा ब्रेकआउट मिला हुआ है और बिल्कुल शेयर यहाँ से ऊपर की ओर जा सकता है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस 90% लोग स्टॉक में बाय करने के लिए कह रहे हैं और बायर्स के हिसाब से अगर देखें तो बिल्कुल पॉजिटिव रिटर्न से शेयर कल भी देने वाला है। सो गाइस बात करेंगे एक बेहतरीन शेयर की जिसका नाम है BHEL। सस्ता शेयर है और तगड़े रिटर्न ये स्टॉक दे रहा है। 63.10 रुपीज़ के अराउंड स्टॉक हमें यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। यहाँ पर रिटर्न्स की बात करूँ तो एक रुपये तक की एक शानदार रिटर्न शेयर ने दिए हैं। 1.61% के हिसाब से स्टॉक ने ग्रोथ बताई। रिटर्न की बात करें तो 63.70 रुपीज़ तक का जितना हा, बिल्कुल हाई भी लगा। और मार्केट कैप तो आपको पता ही है seven twenty one point ninety four thousand crore और बिल्कुल मिड कैप स्टॉक है गाइस। आज वॉल्यूम भी हमें तगड़ा देखने को मिला है, लगभग 5 करोड़ से भी ज़्यादा की डिलीवरीज उठाएगी। बट एक चीज़ यहाँ पर नेगेटिव है, जो आंकड़े मैंने बोले कि ख़राब है वो है यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े। सिर्फ और सिर्फ 30% लोग ही है, 30% लोग ही है जो स्टॉक में आपको पॉजिटिव नज़र आएंगे गाइस। बिल्कुल 30% लोग ही है। इसमें से 26% बायर्स और होल्डर्स के लिए कहने वाले हैं 4%। बट वही अगर देखा जाए तो बिल्कुल यहाँ पर 70% लोग हैं जो स्टॉक में सेल करने के लिए कह रहे हैं। बिल्कुल एक नेगेटिव चीज़ यहाँ पर नजर आई है, उसके पीछे का रीज़न है यहाँ पर एक ह्यूज गैप अप। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक को अगर ऊपर जाना है तो एक रेंज में ऑलरेडी यहाँ पर फंसा हुआ है। तो यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम ये शेयर कर रहा है गाइस। तो यहाँ पर अगर ब्रेक डाउन आता है तो बिल्कुल एक फॉल देखने को मिल सकता है, बासठ रुपये के अराउंड ये शेयर आ सकता है, उससे भी नीचे। और अगर इस लेवल, इस रेंज को ऊपर ब्रेक करता है seventy sixty three point forty five rupees तक, तो यहाँ से एक बड़ा तेजी भी हमें देखने को मिल सकती है। तो इन लेवल्स का आपको ध्यान रखना है। तो गाइस काफ़ी कुछ बातें कर चुके हैं हम तीनों ही शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.